हेलो दोस्तों तेजन तुचीका में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने काले और पिर्मेंटेट होटों को कैसे पिंक और सौट बनाएं दोस्तों आज जो मेरी मेडिक को सेयर करूँगी इसके सिर्फ पांच को स्वाइब करें अपने काले और पिर्मेंटेट होटों को पिंक और सौट बना सकते हैं वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन वीडियो को सुरू करने से पहले आपसे छोटी से रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आप मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज म हमें इसमें एक चमच नारियल तिल को एड़ करना है दोस्तों नेक्स्ट हमें इसमें एड़ करेंगे थोड़ी सी हनी को इन सब को हमें अच्छे से मिक्स कर ले रहा है दोस्तों अब हमें इसमें 8 से 10 बुल नेमू करस को एड़ करना है दोस्तों अब इन सब को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है दोस्तों कि हल्दी जो होती है वह हमारे स्कीन के दाख धब्बो को रिमूप करके हमारे स्कीन को चमकदार बनाती है अब अच्छी तरह से मिक्स हो गया है दोस्तों अब हमारे रिमेडी बनकर बिल्कुल तयार हो गया है अब हमें इस तरह से अपने उलियों पर उठाना है और इस तरह से इस रिमेडी को अपने लिप्स पर लगाना है आपको इस रिमेडी से हफते में कम से 2-3 बर इस तरहहसा अगा इस तरह से अगर आप इस रिमेडी को रेगुलर इस्तेमाल करेगे तो आपके होट नर्म लायम और सौप्ट होजाएंंगे आपके होटों पर जो काली प्रक जंगे है वो भी दूर हो जाएंगे और साथी आपके होटों करने जो कलर वापस आएगा आपके होट पहले की तरह पिंक हो जाएंगे जब एरी पेड़ी पूरी अच्छी तरह से आपके लिप्स पर लग जाए तो इस तरह से कटे हुए लेम जो होता है दोस्तों इसमें सैटिक एसीड होता है जो हमारे स्किन को लाइटेंड करता है वारे पिंगमेंटल लिप्स को लाइटेंड बनाने में काफी हिल्प करता है इसमें ब्लीचिंग एजेंट पाया जाता है दोस्तों जो हमारे स्किन को लाइटेंड करता है और हमारे स् करने के बाद दोस्तों आप इसे पांच मिनेट तक अपने स्केल के और आप nowhere आहिब अपने लिप्स को नोर्न पानी whilst से धो लीजिए और आप अबी तक मेरे चैनल को समस्षिजर नहीं रहें स्काना है cuma आपसे फिल मिलूँगी नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टेक केर